Hello dear student, how are you. पिछले दो तीन दिनों से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूं, उसके लिए सॉरी। रीज़न ये था कि सबसे पहले तो भाई लाइन यहाँ था नहीं मेरे लोकेलिटी में, लाइन का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था। और दूसरा डिजिटल स्टूडियो जो है वो सेटअप हो रहा था, तो फाइनली डिजिटल स्टूडियो का काम पूरा कंप्लीट हो चुका है। आज अभी से जो है हम लोगों के लोकेलिटी में बिजली बनना यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी है वो बनना स्टार्ट हो गया है। तीन चार बजे तक आज इवनिंग तक इलेक्ट्रिसिटी बन जाएगा। जैसे इलेक्ट्रिसिटी का काम पूरा हो जाता है वैसे ही आप लोगों के लिए वीडियो आना स्टार्ट हो जाएगा। उसके लिए आप लोग परेशान ना हो। मैंने आप लोगों से जो जो प्रॉमिस किया है, मैं आप लोगों को इंग्लिश पढ़ाऊंगा, इकोनॉमिक्स पढ़ाऊंगा, previous year question paper, model paper, commerce के सारे सब्जेक्ट, तो आप उसके लिए एकदम निष्फिक्र रहो। बस आज भर रुक जाना, जैसे ही लाइन बन जाएगा वैसे तुरंत ही आप लोगों को लेक्चर वीडियोज हम आप लोगों के लिए लेकर के आएंगे। और अब से जो मैं आप लोगों को पढ़ाया करूंगा वो चैप्टर बाय चैप्टर होगा, जिसमें से आप लोगों को मतलब हर चैप्टर से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को कराऊंगा और एक वीडियो में एक चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करेंगे। और ऐसे जो हम लोगों का टारगेट है नवंबर महीना तक, उस समय तक मैं आप लोगों को सारा सब्जेक्ट को कंप्लीट करवा दूंगा। उसके लिए आप निष्फिक्र रहो, ठीक है। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज अर्धवार्षिक परीक्षा यानी कि half yearly exam के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट को half yearly exam को लेकर के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है कि आखिरकार मेरे कॉलेज में हाफ ईयरली होगा या नहीं होगा, क्या स्कूलों में सिर्फ half yearly होगा, फॉर्म कब से फिलअप होगा, एडमिट कार्ड कब आएगा, एग्जाम सेंटर स्कूल में होगा या बाहर होगा, साथ ही साथ जो एग्जाम पैटर्न होगा वो क्या रहेगा, ऑब्जेक्टिव रहेगा या सब्जेक्टिव रहेगा, इवन यहाँ तक कि किस तरीके से मतलब कितने सिलेबस से क्वेश्चन पूछेगा, आधा पूछेगा या पूरा पूछेगा। क्योंकि देखो jac board का ना सबसे गंदा आदत है, उन्होंने वो जो है ना कभी भी कोई भी चीज़ को पूरा कंप्लीटली स्टूडेंट लोगों को बताता ही नहीं है। अब अगर स्टूडेंट लोगों को ही अगर पूरा बात पता नहीं रहेगा तो बेसिकली बात है स्टूडेंट लोगों को प्रॉब्लम होता है। यही चीज़ जो है वो jac board का सबसे बड़ा गलती जो jac board करता है। अब सबसे पहले मैं आप लोगों को jac board की तरफ से जो नोटिस आया है पहले उस नोटिस को समझा रहा हूं। हालांकि इस नोटिस को हम आप लोगों को पहले ही telegram channel पे दे चुके थे। अगर आप telegram channel को नहीं ज्वाइन किए हैं तो ज्वाइन कर लेना। Rahul Commerce Academy नाम का telegram channel आपको है, वहां आपको jac board का नोटिफिकेशन मिल जाएगा, model paper, previous year question paper, मेरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, PDF, notes, हर चीज वहां पे आप लोगों को टेलीग्राम में मिल जाएगा। देखो सुनो क्या बोल रहा है, jac लेगा आठवीं से लेकर के बारहवीं की अर्धवार्षिक परीक्षा। इतना तो बात कंफर्म हो गया है कि क्लास एट से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक का जो half yearly exam होगा इसी महीना वो jac लेगा। अब ध्यान से समझना, मेन हाईलाइटेड चीज सुनो कि तेरह सितंबर तक भरे जाएंगे, ऑनलाइन भरे जाएंगे आवेदन, यानी कि तेरह सितंबर तक जो है, आज आप लोगों का दस तारीख है, तेरह सितंबर तक, ठीक है, यानी और तीन दिन बचा है आप लोगों का फॉर्म फिलअप करने का। आप लोग कॉलेज में, आप लोग अपने स्कूल से कॉलेज में जाकर के जो है वो फॉर्म फिलअप करवा लेना, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होगा।
ध्यान से सुनना, ऑनलाइन। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि क्या सर मेरे कॉलेज में एग्जाम होगा या नहीं होगा। तो देखो उसके लिए झारखंड बोर्ड क्या बोल रहा है, ध्यान से सुनो। यहाँ क्या बोल रहा है देखना, हाँ बोल रहा है कि झारखंड के 80 उत्कृष्ट और दो तीन सौ पच्चीस आदर्श विद्यालयों की अर्धवार्षिक परीक्षा होगी। इसका मतलब सिंपल है भाई, 80 उत्कृष्ट विद्यालय और 325 आदर्श विद्यालय। देखो यहाँ ध्यान से समझना, यहाँ बात हो रहा है विद्यालय की, इसका बात हो रहा है विद्यालय की। अब आपके मन में सवाल आएगा कि सर हम तो कॉलेज में पढ़ते हैं, तो मेरे कॉलेज में half yearly exam होगा या नहीं होगा। तो इसके लिए हम आपको सिंपल बात बस एक ही बोलेंगे, जहां तक हमको पता है या जहां तक हमको लग रहा है कि ये जो half yearly exam होगा वो पीएम श्री स्कूल यानी कि स्कूल या टेन प्लस टू जो स्कूल है उन स्कूलों में ही जो है वो इसका एग्जाम होगा, यानी क्लास एट से लेकर के ट्वेल्थ तक का जो भी एग्जाम होगा, खासकर ट्वेल्थ क्लास का बात करते हैं तो स्कूल में जो बच्चे लोग पढ़ते हैं, क्लास टू हो गया, पीएम श्री स्कूल हो गया, तो उन स्कूलों में ही जो है वो half yearly का एग्जाम होगा। लेकिन हम कॉलेज वालों को एक बात और बोल देंगे कि आप लोग क्या करना, आप लोग सबसे पहले आप आज ही अपने कॉलेज जाओ और कॉलेज में जाकर के पता लगाओ कि सर हम लोगों का half yearly exam होगा या नहीं होगा। अगर कॉलेज वाला आपको ये बोलता है कि half yearly exam होगा, अगर कॉलेज वाला ये बोलता है कि आप लोगों का half yearly exam होगा, तब आप लोग half yearly exam का फॉर्म जाकर के ऑनलाइन भर देना। अगर कॉलेज वाला ये बोलता है कि हम लोग की तरफ से कोई अभी नोटिस नहीं आया है, हम लोग को नहीं पता है एग्जाम होगा या नहीं होगा, तो सिंपल सा बात है कि आप लोगों के कॉलेजेज में एग्जाम नहीं होगा। क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेज ऐसे हैं, बहुत सारे क्या अगर मैं बात करूँ ना तो लगभग शायद अगर गवर्नमेंट कॉलेजेज को छोड़ दे तो लगभग सभी कॉलेजेज में जो है वो half yearly का एग्जाम आपका नहीं होने वाला है। लेकिन जो प्लस टू स्कूल है, जो स्कूल है, जो बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं, उन लोगों का जो है वो half yearly का एग्जाम होगा। लेकिन क्रॉस चेक करने के लिए आप लोग एक बार कॉलेज में जाकर के पता लगा लेना, ठीक है। स्कूल में है तो हंड्रेड परसेंट होगा। अब बात करते हैं कि क्या सर half yearly exam अगर हो रहा है और नहीं देंगे तो कोई प्रॉब्लम है, तो हो सकता है आगे जाकर के आप लोगों को प्रॉब्लम होगा, जो इंटरनल मार्क्स आप लोगों को मिलेगा उसमें आप लोगों को दिक्कत होगा। हम तो सिंपल बोलेंगे, अगर आपके स्कूल या कॉलेजेस में half yearly exam हो रहा है तो चुपचाप जाके दे देना, this that किसी चीज़ के बारे में सोचने का जरूरत नहीं है। अगर हो रहा है तो दो, नहीं हो रहा है तो मत देना। अगर आपके कॉलेजेज में half yearly का एग्जाम नहीं भी हो रहा है टेंशन नहीं लेना। कुछ कुछ स्कूल में पढ़ने वाले स्टूडेंट लोगों को हम जानते हैं, हम वहां से आप लोगों के लिए क्वेश्चन ला करके हम आप लोगों को वो क्वेश्चंस को करवा देंगे, ठीक। अब दूसरा बात है कि क्या सर half yearly का एग्जाम जो है वो आधा सिलेबस से होगा या पूरा सिलेबस। तो देखो भाई, half yearly के लिए jac board ने सिलेबस के बारे में कुछ नहीं कहा है कि कितना सिलेबस तक का एग्जाम लेंगे। आप लोग अब तक जितना भी चीज़ों को पढ़े हुए हैं उन सबको पढ़ो, उन सबको पढ़ो और जो आपका वीकली टेस्ट हो रहा है उसको पढ़ो, उसी के बेसिस पे आपका half yearly का एग्जाम होगा। आधा पूछेगा ये जरूरी नहीं है, हाँ, लेकिन एग्जाम में जो है आपके ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों ही क्वेश्चन पूछेगा। 2025 का फाइनल एग्जाम में जिस पैटर्न में क्वेश्चन रहेगा, 20 गो एमसीक्यू रहेगा और अस्सी साठ नंबर का आपका सब्जेक्टिव रहेगा, सेम उसी पैटर्न में आप लोगों का क्वेश्चन पूछेगा।
हर सब्जेक्ट में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछेगा और हर सब्जेक्ट में आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा और सारा का सारा एग्जाम जो है वो रिटेन में होगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये बोलेंगे कि क्या सर half yearly exam का मार्क्स फाइनल ईयर में जुटता है? तो नहीं, half yearly exam का मार्क्स जो है वो फाइनल ईयर में आपका नहीं जुटेगा। फाइनल ईयर में जो एग्जाम होगा वही एग्जाम का मार्क्स आप लोगों का फाइनल रहेगा। लेकिन एग्जाम से पहले आप लोगों का प्रैक्टिस हो जाएगा कि अब तक आप लोग कितना पढ़े हैं, कौन कौन सा टॉपिक आप लोगों का क्लियर है, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कौन कौन सा चैप्टर में आप लोगों को डाउट्स है या कमजोर है, ये सारा चीज़ आप लोगों को पता चल जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि क्या सर इसका एडमिट कार्ड आएगा? तो बिल्कुल इसका एडमिट कार्ड आएगा, फॉर्म फिलअप हो रहा है तो इसका एडमिट कार्ड भी आप लोगों को मिलेगा। अब सवाल आता है कि सर एग्जाम जो है वो कॉलेज में होगा, मतलब हम इस जिस स्कूल में पढ़ते हैं वहाँ होगा या बाहर होगा? तो भाई बात एकदम सिंपल है, आप जिस स्कूल में पढ़ते हैं उसी स्कूल में जो है वो आप लोगों का एग्जाम होगा, उसी स्कूल में जा करके आप लोगों को एग्जाम देना है। और अगर सेंटर भी देता है तो भी कोई बात नहीं, सेंटर में जाके दे देना। अब बात करते हैं कि सर एग्जाम कब से स्टार्ट होगा, तो जैसा आप लोगों को पता है कि तेरह सितंबर यानी और तीन दिन फॉर्म फिलअप करने का डेट है। तेरह सितंबर में, तेरह सितंबर के अंदर अंदर तक फॉर्म आप लोगों को जमा कर देना है। अगर आपके कॉलेज या स्कूल में हो रहा है तो दो, नहीं हो रहा है तो मत देना। इसके बाद 20 तारीख से, जैसे हम पहले भी आप लोगों को रूटीन बताए थे कि 20 सितंबर से आप लोगों का जो है वो एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, अब 20 सितंबर से एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, आराम से जाकर के आप लोग एग्जाम देना। Half yearly exam का तैयारी हुआ है चाहे नहीं हुआ है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है आपको। अगर आपके स्कूल में या कॉलेज में हाफ ईयरली का एग्जाम हो रहा है तो जाके देना, नहीं हो रहा है तो जाकर के मत देना। आया समझ में? लेकिन अगर आपके कॉलेजेज में एग्जाम नहीं भी हो रहा है तो भी आप लोग मत घबराना, हाफ ईयरली का question paper हम आप लोगों के लिए अवेलेबल करवा देंगे। उसके लिए आप Rahul commerce academy channel से जुड़े रहना और टेलीग्राम में टेलीग्राम में Rahul Commerce Academy चैनल को जरूर से ज्वाइन करके रखना, क्योंकि jac board की तरफ से जो भी नोटिस, जो भी न्यूज, जो भी अपडेट आएगा, मॉडल पेपर आएगा, प्रीवियस ईयर question paper आएगा, हमको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाना है, वीवीआई क्वेश्चन करवाना है, वो सारा चीज़ हम आप लोगों को फ्री में Rahul commerce academy Telegram channel पे दे देते हैं। लगभग साढ़े चार या पाँच हज़ार स्टूडेंट वहाँ पे ऑलरेडी हैं, तो आप लोग भी जाकर के ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम पे Rahul Commerce Academy को। ठीक है, I hope आपको सब चीज़ समझ में आ गया। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो हम अपना नंबर दे दे रहे हैं, मेरा नंबर लिख लो six two zero one double four zero five nine five, six two zero one double four zero five nine five, मेरा नंबर को सेव कर लो। अगर कोई दिक्कत होता है तो बेझिझक आप लोग हमको कॉल कर लेना, और कोई भी डाउट होता है तो हमसे प्लीज़ डिस्कस कर लेना, हम आप लोगों का सवालों का जवाब आपको जरूर दे देंगे। और आप लोगों को स्टडी से रिलेटेड कुछ भी हेल्प चाहिए होगा तो भी आप लोग हमसे कॉन्टैक्ट करना, हम आप लोगों का हेल्प जरूर करेंगे। फिर से बोल दे रहे हैं, आज इलेक्ट्रिसिटी का काम हो रहा है, वो हो जाने दो, वो होते ही फिर से आप लोगों का क्लासेस कंटिन्यू स्टार्ट हो जाएगा। ये मत सोचना कि हम पढ़ाने छोड़ दिए हैं या हम नहीं पढ़ाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। हम जो बोले हैं आप लोगों को पढ़ाएंगे, मतलब डेफिनेटली पढ़ाएंगे, उसके लिए आप लोग एकदम निष्फिक्र रहो। ठीक है, चलो बाय, टेक केयर।